हेलो फैमिली, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, मस्त, स्वस्थ, बिंदास होंगे। तो फैमिली, आज शाम का टाइम है और शाम के टाइम हम बना रहे हैं आज बच्चों के लिए पराठे, क्योंकि ज़िद पकड़ के बैठ जाते हैं तो बैठ ही जाते हैं। जिस दिन उनको ज़िद हो गई, जो चीज़ चाहिए तो चाहिए होता है। तो काफ़ी टाइम हो रहा है, लगभग रात के नौ बज रहा है और उस टाइम नौ बजे तक, सवा नौ बजे तक हमारा हर रोज़ खाना होता है, हम खा लेते हैं। लेकिन आज बच्चों ने जिस टाइम मैं खाना बनाने बैठी उसी टाइम बच्चों को जिद आया कि मम्मी पराठा बनाना है तो आज बनाना है, तो हम पराठे खाएंगे आज। तो बस अब देखो नौ बज गया है और पराठा बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, बहुत टाइम। अभी इतना मैंने ना इन आलूओं को, बड़े-बड़े आलू थे, काफ़ी बड़े-बड़े थे ये, तो इन आलूओं को ना दो पीस में कट कर दिया है और जल्दी से वॉश करके ना मैंने इसको कुकर में सीटी लगा दी है। और कुकर में दो सीटी लगाने के बाद ये हो चुके हैं और जल्दी हो जाए ये, जल्दी मतलब गरम गरम है तो जल्दी हम इसका छिलका निकाल रहे हैं। तो विधि भी मैं हमारे साथ में बैठ गई है, तो मैं तो गरम गरम आलू पर से छिलका निकाल रही हूँ, लेकिन जो विधि का है ना उसका हाथ जल रहा है, तो वो बोल रही है कि मम्मा आप कैसे कर रहे हो इतना गरम गरम और मेरा हाथ जल रहा है। तो मैं मना कर रही हूँ, लेकिन वो बोल रही है कि मैं भी तो सीखूँगी। तो बस आज मेरे साथ काम करने बैठ गए हैं बच्चे। और आलू तो हमारा दोनों हम माँ बेटी ने छील लिए हैं, मतलब छिलका निकाल लिया है। और चाकू को मैं लेने आई हूँ किचन के अंदर से। तो ये चाकू ना बच्चे इसका जो काटने वाला हिस्सा होता है उसको पता नहीं किस चीज़ से इन बच्चों ने ना इनमें निशान डाल दिए हैं, ऐसे खड़ा खड़ा जैसे कि कोई पत्थर वगैरह पे इन्होंने खड़ा इसका धार मर गया है, मतलब काट नहीं रहा है ये। तो बस उसी को ना मैंने थोड़ा सा घिस लिया है पत्थर के टुकड़े पे, तो थोड़ा सा कट हो जाएगा। ये देख सकते हो आप कितना बेकार कर दिया है ये इसका, देखो इस तरह के निशान लगे हैं। पहले ठीक था ये और अब बहुत बेकार कर दिया है। और इतना अच्छा चलने वाला चाकू था ये, बहुत ज़्यादा अच्छा, सभी को घर में ये पसंद आता है चाकू। और हाथ भी ये लगा हुआ है चाकू, और ये मतलब जल्दी से सामान को कट कर देता है। और चाकू तो काफ़ी काफ़ी है मेरे पास में।
लेकिन हाथ में बैठा हुआ है यही। आप बोलते हैं ना, जो सामान हाथ में बैठ जाता है या कोई भी चीज़ अच्छी लगने लगती है तो उसका जो बेकार होना, वेस्ट जाना, कितना मतलब बेकार वो लगता है, एकदम दुख सा लगता है। तो वही चीज़ है कि ये सभी के हाथों में लगा हुआ है, जो भी कुछ लेगा, जो भी कोई लेगा ना, इसी चाकू से काम करेगा। तो देखो मैं प्याज काट दी और ये पराठे छील कर मैंने आलू रख लिए और इन्हीं में सारा मसाला इसी में मैं डाल लूँगी बिना मथे हुए। तो अभी मैं प्याज कट कर ली है मैंने एक गांठ और लहसुन कुछ लहसुन के जौ लिए मैंने और इसका जो मूसली तो मिल गया था, लेकिन मूसली का जो ओखली होती है ना, वो मितान से इन दोनों चीज़ों से बहुत खेलता है। तो वो मेरे मेरे को पता ही नहीं लग पाया कि है कहाँ। मैंने ढूंढा भी है, लेकिन नहीं, कहीं ना कहीं इसने उबट रख दिया है, दिखाई नहीं दे रहा है। तो फैमिली लहसुन मेरा छित गया है और इसी के साथ में मैंने एक आलू छेद लिया है, ताकि ये जो लहसुन का जो पेस्ट है ना, इसके अंदर रह नहीं जाए और आलू के साथ आ जाए इसी कटोरी में से। तो देखो कटोरी फिनिश साफ़ हो गई है और इसी में लहसुन का जो पेस्ट बनाया मैंने इसमें डाल दिया है। और अभी बाकी का देखो डालना बाकी है, अभी जीरा डाल दिया थोड़ा सा और मिर्च जो भी है मुझे अभी ऐड कर लूँगी इसमें जितना भी मसाला लगाना है मुझे। तो ये लाल मिर्ची थोड़ा सा पाउडर है क्योंकि बच्चों को भी खाना है, हम लोगों को भी खाना है। तो बच्चों के हिसाब से थोड़ा कम रखूँगी और अपने हिसाब से मैं ज़्यादा रखूँगी क्योंकि हमको ना गुनगुना सा खाना अच्छा नहीं लगता, हमको थोड़ा तीखा चटपटा सा अब अच्छा लगता है। तो तो मैंने ये मिर्च और कुछ मसाले ऐड कर लिए हैं और अभी थोड़ा सा मुझे धनिया में पाउडर नहीं है, धनिया पाउडर नहीं है और खड़ा ये साबुत है, साबुत मतलब धनिया है तो मैं उसको इसी कटोरी में ना अभी थोड़ा सा ना इसको भी कूट लेती हूँ थोड़ा सा तो अभी इसमें मिक्स हो जाएगा। और अब मेन चीज़ रह गया है थोड़ा सा नमक और हींग। हींग मेरा ख़त्म हो गया है तो अभी मैंने नया पैकेट मंगाया है और अभी क्योंकि बिना ये जो आ, कचौड़ी हुई और ये पराठे हुए, इनमें हींग ना डालो तो गैस बनाते हैं बहुत ज़्यादा। बहुत ही ज़्यादा गैस बनता है क्योंकि खाने के बाद ना पेट फूलना स्टार्ट हो जाता है तो इसलिए ना इसमें हींग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और अभी इसमें तीन से चार में हरी मिर्च मैं कट कर लूँगी क्योंकि ये इसका स्वाद अलग होता है इसमें हरी मिर्च का। हरी मिर्च का स्वाद किसी में भी डालो, उसमें अपना हरी मिर्च अलग स्वाद देती है। सभी मसाले अपना अपना स्वाद अलग देते हैं तो अभी मैं इसमें तीन से चार मिर्च ऐड कर ली हैं। और अभी मैं, अभी ये आलू गर्म है तो अभी ना हाथों से मथूँगी तो गर्म लगेगा तो इसलिए मैं अभी थोड़ा ना सारे मसाले ऐड कर लेती हूँ। और ये है हींग की डिब्बी, आप देख सकते हो कि पूरा अभी पैकेट पैक है। और अभी इसको खोल लेते हैं तो इसको पहले विधि खोल रही है। बहुत टाइट है लगता है, खुल नहीं रहा है। और खुलने में टाइम लगेगा ये चाकू से। और सब अपने ये देखो, इस तरह कहीं ढक्कन निकलते हैं इससे। अब चाकू चाकू यूज़ किया तो चाकू से नहीं निकले, अब दोनों भाइयों, बहन भाइयों में झगड़ा होने लगा। और अब चम्मच से निकालना है क्योंकि नहीं निकलेगा, मुझे पता है बहुत टाइट होता है। और मैं देखती हूँ कि अभी खोलने दो इनको, तब तक खोलेंगे ना ये, जब तक इनको चैन नहीं पड़ेगा। और खोलने देती हूँ, जब ये थक जाएँगे तो आखिर में मैं देख लूँगी। और अभी ये लो, विधि ने खोल ही दिया इसको। और अभी इसमें एक और रैपर लगा हुआ है, पैक है। ये चाकू से निकाल देती हूँ मैं। बहुत अच्छा काम किया है विधि ने, आज पहली बार <laughs> ढक्कन खोला है। और अब इसमें ऐड मैं कर लेती हूँ थोड़ा सा। और सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं, आप देख सकते हो कि किस तरह से और थोड़ा सा ना ठंडा भी हो गया होगा ये। तो और अभी मैं मूसली की, मूसल से ना इनको ना थोड़ा दो तीन टुकड़ों में कट कर, वो कर लूँगी, मथ लूँगी थोड़ा सा क्योंकि ठंडा हो जाए। और इसी मूसली की हेल्प से ना मैं थोड़ा सा पेस्ट भी बन जाएगा इसका। और अभी ना बच्चों के लिए ना दो से तीन आलू मुझे अलग निकाल के रखने हैं, क्योंकि ना बच्चों के लिए नमक और हल्का मिर्च का लगेगा पराठा। तो बस इसीलिए तो फैमिली मैंने दो दो जगह मैंने अपना पेस्ट बना लिया है मतलब चटनी, आलू का आलू का पेस्ट। तो कढ़ाई में जो है वो हम लोगों का है तीखा और थाली में जो रखा है ये इन बच्चों का है। तो फैमिली पराठा लगना स्टार्ट हो गया है और फैमिली आइए और आप भी खाइए कभी। और अभी देखो पता नहीं लग पाया तो तवे का कि कितना हो गया गरम, ज़्यादा गरम हो गया था तो अभी पराठा जो एक तरफ़ से लग गया है हल्का सा। और अभी मैंने सेका है पहले पराठा तो मैंने बच्चों की तरफ़ पहुँचा दिया है। और मैं ये दूसरा पराठा बेल रही हूँ, इसी तरह मैं धीरे धीरे करके बच्चों को साथ में बिठा लेती हूँ। और काफ़ी टाइम हो गया है, दस साढ़े दस का टाइम होने जा रहा है क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाता है ये चीज़ बनाने में और करने में। तो फैमिली आज का मेरा वीडियो यहीं तक था, मिलते हैं, बाय बाय।